नमस्कार साथियों, मैं sheetanshu jaipur राजस्थान से आज आपके समक्ष एक विशेष बिंदु पर परिचर्चा करने के लिए या उस पर अपना विचार प्रकट करने के लिए आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। साथियों, जैसा जनवरी 2020 में राजस्थान सरकार के द्वारा जो भर्तियां थी, स्कूल व्याख्याता की जो भर्तियां थी, उनकी आरपीएससी के द्वारा जो परीक्षा आयोजित की गई थी, उस परीक्षा के अधिकांश विषयों के परिणाम जारी कर दिए गए हैं। कुछ एकाध विषयों के परिणाम रहे हैं, वो भी एकाध विषयों के परिणाम भी अब जारी कर दिए जाएंगे। तो कुल मिलाकर के बात यह है कि जो ये परीक्षा के परिणाम आए हैं, इन परीक्षा के परिणामों के पश्चात विद्यार्थियों के भीतर मन में कुछ कई प्रकार के भाव उत्पन्न हो रहे हैं। कहने का मतलब उनमें ऊहापोह की दशा है, असमंजस की दशा है और कुछ विद्यार्थियों में अवसाद की दशा तक भी उत्पन्न हो गई है। मतलब डिप्रेशन की स्थिति और इस तरीके का एक उनका मन में ऐसा भाव, नकारात्मक भाव, नेगेटिविटी वाली फीलिंग आ रही है। तो देखिए, इन सारी परिस्थितियों को ध्यान में रख करके या इन सारी दशाओं को ध्यान में रख करके मैं आपसे कुछ बात शेयर करना चाहता हूं कि भाई हमें कौन से बिंदुओं पर इसके तहत जो अभी ये परिस्थिति उत्पन्न हुई है या परिस्थिति है, उसके तहत हमें किन पर चर्चा करनी है। तो एक तो हम जो चर्चा करना चाह रहे हैं उसमें पहली स्थिति तो ये कि भाई हमें जो परिणाम आया है, इस परिणाम के तहत सबसे पहला तो हम ये देखना चाहेंगे कि भाई परीक्षा का ये जो परिणाम हमारे सामने आया है, इस परिणाम का ये परिणाम है क्या एक्चुअली, मतलब इसकी परिणाम की क्या प्रवृत्ति है, ये परिणाम क्या दर्शा रहा है। ठीक है, एक तो ये मतलब ये कि ये अंतिम परिणाम है या अनंतिम परिणाम है, क्या है ये, एक बात। दूसरी बात, इसके तहत हम ये देखना चाह रहे हैं कि परिणाम जारी होने के पश्चात अब उसके आगे क्या, अब उसके आगे क्या है, उसके आगे क्या प्रक्रिया है। ये जनरली सामान्यतया दूसरा प्रकार का जो बिंदु है वो सामान्यतया जब परिणाम जारी होता है तो उसके साथ ही आरपीएससी अपनी वेबसाइट पर कुछ इस प्रकार के निर्देश जारी करती है, वहां से जानकारी भी प्राप्त की जा सकती है कि भाई उसके बाद अब क्या करना होता है। तीसरा, जो जिस महत्वपूर्ण बिंदु पर हम चर्चा करना चाह रहे हैं, इनके साथ साथ जिस महत्वपूर्ण बिंदु पर चर्चा करना चाह रहे हैं कि अब इस परिणाम के पश्चात कुछ ऐसे विद्यार्थी जिनके सामने अलग-अलग प्रकार के कई ऐसे प्रश्न खड़े हो गए हैं, कई ऐसे प्रश्न, कई ऐसे प्रश्न का मतलब हम कोई काउंसलिंग या उससे रिलेटेड उस पर चर्चा नहीं कर रहे हैं हाल फिलहाल, हम केवल वो बात करना चाह रहे हैं कि ये सभी प्रकार के ऐसे विद्यार्थी जो इन परिणामों के सकारात्मक, उस परिणामों के जो उनको सकारात्मक परिणाम प्राप्त हुए हैं उसके कारण से या किन्हीं कारणों से जो नकारात्मकता या नेगेटिव उनका रिजल्ट आया है या कुछ कमी रह गई है, उसके तहत जो दोनों प्रकार के विद्यार्थी हैं उन दोनों प्रकार के विद्यार्थियों की मनोदशा किस प्रकार की है या मनोदशा को अब हम जो है उसमें किस तरीके से अपने आप को आगे बढ़ करके उस मनोदशा से सामना करें। तो कुल मिलाकर के हम यहाँ पर ये देखना चाह रहे हैं कि भाई इसे इन परिणामों के पश्चात, इन परिणामों के पश्चात अब जो विद्यार्थियों का वर्ग, विद्यार्थियों का वर्ग जिसके समक्ष कई प्रकार के प्रश्न खड़े हो गए हैं, उन विद्यार्थियों के वर्ग के सामने उन प्रश्नों का यह किस प्रकार से वह सॉल्यूशन निकाले। हम यहाँ पर इस प्रकार के कोई प्रश्नों की या इस प्रकार के उनके उन प्रश्नों की बात नहीं कर रहे हैं कि काउंसलिंग में कैसे क्या होगा। वो तो सरकार या आरपीएससी समय-समय पर अपनी वेबसाइट पर निर्देश जारी कर देगी या जो भी संचार माध्यम है उनके त-, उनके द्वारा ये जारी कर दिया जाएगा कि भाई आगे और क्या प्रक्रिया होने वाली है, किस प्रकार से ये प्रोसेस होगा, आगे बढ़ेगा ये प्रोसेस। तो कुल मिलाकर के अभी हम जहां पर जिस महत्वपूर्ण बिंदु पर चर्चा करना चाह रहे हैं वो ये कि ये विद्यार्थी, विद्यार्थी किस प्रकार के विद्यार्थी, देखिए विद्यार्थियों की यहां पर पर्टिकुलर इस बिंदु पर विद्यार्थियों की चार श्रेणियां हम मान रहे हैं या चार प्रकार के विद्यार्थियों को देखते हैं। नंबर एक तो वो विद्यार्थी जो विद्यार्थी इस प्रोविजनल सूची जिसे विचारित सूची कहा जा रहा है, इस प्रोविजनल सूची में अर्थात आरपीएससी के द्वारा ये जो विचारित सूची या प्रोविजनल सूची जारी की गई है, ये प्रोविजनल लिस्ट जो जारी की गई है, इस प्रोविजनल लिस्ट में जो विद्यार्थी आ गए हैं उन विद्यार्थियों में लगभग सभी जो जिनके काफ़ी अच्छे मार्क्स हैं, कट ऑफ से काफ़ी ज़्यादा मार्क्स हैं, तो वो विद्यार्थी तो निश्चित रूप से सेलेक्ट अपने आप को अंतिम रूप से मान ही रहे हैं। लेकिन फिर भी सभी प्रकार के विद्यार्थी जो कि प्रोविजनल लिस्ट में आ गए हैं, विचारित सूची में आ गए हैं, एक तो ऐसे विद्यार्थी, इसमें से दूसरे वो विद्यार्थी जिसकी अभी मैंने चर्चा की कि जिन विद्यार्थियों का अंतिम रूप से चयन लगभग सुनिश्चित है, लगभग सुनिश्चित होने का मतलब यह है कि जो विज्ञापन जब परीक्षा इस व्याख्याता से संबंधित जब विज्ञापन दिया गया था उस समय जो अर्हता या जो, जो उनकी क्वालिफिकेशन मांगी गई थी उसमें उसको वह फुलफिल कर रहे हैं, अर्थात वो उसके अनुसार हैं। और जिनकी मेरिट जो कट ऑफ गई है उस कट ऑफ से, प्रोविजनल लिस्ट में जो कट ऑफ गई है उस कट ऑफ से बहुत ज़्यादा उनके मार्क्स हैं, जिसमें उनको किसी प्रकार की चिंता की कोई आवश्यकता महसूस नहीं हो रही है। ऐसे विद्यार्थियों, दूसरे प्रकार के ऐसे विद्यार्थियों की हम बात कर रहे हैं जिसमें हमने कहा कि जो अंतिम रूप से काउंसलिंग के लिए या ऐसे विद्यार्थी जो जिनका चयन, ऐसे विद्यार्थी जिनका चयन सुनिश्चित है, अगर वह जिन परिस्थितियों की हमने बात की कि उन परिस्थितियों के अनुसार हैं और प्लस उसके साथ ही उनका जो कट ऑफ मार्क्स है उससे ज़्यादा उनके पर्याप्त इतने ज़्यादा आ रहे हैं कि वो निश्चिंत होकर के निश्चित हो सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे विद्यार्थी दूसरे प्रकार के विद्यार्थी हैं। तीसरे ऐसे प्रकार के विद्यार्थी हैं जो विद्यार्थी कुछ मार्क्स से रह गए हैं, या यूँ कह लीजिए कि वो प्रतिकूल परिस्थितियों के परिणामतः जो भी उनकी जिस भी प्रकार की आर्थिक या जिस भी प्रकार की उनकी यह शारीरिक या अन्य प्रकार की कोई ऐसी प्रतिकूल परिस्थितियां रही होंगी, पारिवारिक परिस्थितियां हो सकती हैं, ऐसी प-, इन परिस्थितियों प्रतिकूल परिस्थितियों के परिणामतः जो विद्यार्थी या उनके कारण जो विद्यार्थी ये इस परीक्षा को पास नहीं कर पाए हैं या उनका इस लिस्ट में नाम नहीं आ पाया है, कि कोई कई कारण किसी प्रकार के हो सकते हैं, वो नहीं आ पाए हैं, तो इस परीक्षा में पर्टिकुलर इस परीक्षा में जो इस प्रकार विद्यार्थी हैं जो पास नहीं हो पाए हैं उनको लेकर के तीसरे प्रकार के विद्यार्थियों की हम ये बात कर लेते हैं। चौथे प्रकार के वो विद्यार्थी जो अब यह आने वाली भर्ती, क्योंकि सरकार के द्वारा, राजस्थान सरकार के द्वारा यह जो जिस प्रकार से घोषणा की गई है कि भाई आगामी कुछ समय में ही अन्य प्रकार की भर्तियां, नई प्रकार की भर्तियां निकाल दी जाएंगी, जो इस, इस जनवरी 2020 के इस परीक्षा में जिन्होंने भाग नहीं लिया उनके अलावा कुछ ऐसे नए विद्यार्थी जो यह अब पीजी कर कर के यानी एमए एमएससी करके यह आगे आ रहे हैं और जिन्होंने अपने बीएड की परीक्षा भी पास कर ली है या पास कर लेंगे, तो इस प्रकार के ऐसे विद्यार्थी जो अब नई प्रकार की भर्ती के लिए पूर्णतया तैयार हैं, तो ऐसे नए प्रकार के विद्यार्थी, ऐसे नए प्रकार के विद्यार्थी किस प्रकार से अब अपने आप को तैयार करके रखें, कैसे अब आने वाली दशाओं को फेस करना है, कैसे वह इन परिस्थितियों के साथ वह अपना, अ, उसके साथ सामंजस्य बिठाते हुए या उसके साथ किस प्रकार से ओवरकम कर सकते हैं, आगे निकल सकते हैं। तो देखिए कि इसमें ये जो पहला बिंदु परिणाम है क्या, तो देखिए परिणाम की जो वास्तविकता है वो ये है कि ये विचारित है। विचारित मतलब ये प्रोविजनल है। प्रोविजनल का सीधा सा अभिप्राय है कि आरपीएससी ने यह माननीय न्यायालय के आदेशानुसार, जैसा उन्होंने वहाँ उनको निर्देश दिया कि भाई आप यह लंबे समय तक प्रतीक्षा सूची को यह जिस प्रकार से उसमें लंबा समय लगता रहता है प्रतीक्षा सूची में से विद्यार्थियों को, फिर अंतिम रूप से फिर जब जो विद्यार्थी जिस तरीके से शुरुआत में जिनका पहली काउंसलिंग में जिनका नंबर आ जाता है, फिर उसके बाद जो प्रतीक्षा सूची है वो वास्तव में प्रतीक्षा करती ही रहती है कि कब उसका उनका उन विद्यार्थियों का नंबर आए। तो इस प्रकार के माननीय न्यायालय के आदेशानुसार आखिरकार आरपीएससी ने यह निर्णय लिया कि भाई प्रतीक्षा सूची के बजाय अगर शुरुआत में यह जितने पद हैं उन पदों से दुगने, लगभग दुगने विद्यार्थियों को इस सूची में डाल दिया जाए, जिससे वो विद्यार्थी यह इसकी प्रतीक्षा नहीं करते रहे कि हम प्रतीक्षा सूची में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, तो अभी उनको ये पता लग जाएगा कि भाई हम इस सूची में हैं। तो कहने का अभिप्राय यह है कि यह अस्थायी प्रकार की सूची है जो कि विचारित है, यानी इन्हीं में से अंतिम रूप से विद्यार्थियों का चयन किया जाएगा। फिर दूसरी बात कि अब उसके उसके पश्चात क्या करना है, उसके पश्चात करना क्या है, तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर अब उसके पश्चात यानी परिणाम जारी होने के बाद, परिणाम जारी होने के पश्चात जैसा आरपीएससी जब परिणाम जारी कर रहे हैं, जैसे जैसे इन परीक्षाओं के परिणाम आरपीएससी जारी कर रही है तो उनके साथ साथ वह उनके साथ साथ ही वह उन दिशा निर्देशों को भी जारी कर रहे हैं। तो वहाँ पर बाकायदा आपको पूरी सूचना उपलब्ध हो जाएगी कि किस प्रकार से इस प्रोविजनल सूची या प्रोविजनल लिस्ट में से जो विद्यार्थी हैं उन सभी से डॉक्यूमेंट्स मंगाए जा रहे हैं और डॉक्यूमेंट्स को मंगाने के पश्चात फिर अंतिम रूप से उसमें ये देखा जाएगा कि भाई कौन से विद्यार्थी उसमें किस प्रकार से वह उस क्वालि उसे जो उनकी क्वालिफिकेशन मांगी गई थी उसमें फुलफिल करते हैं। जितने विद्यार्थियों के उसमें ये फॉर्म जिसमें जितने विद्यार्थियों के डॉक्यूमेंट्स आ जाएंगे तो उसके अनुसार वह निर्णय ले लेंगे। फिर काउंसलिंग में ये तय हो जाएगा, फिर काउंसलिंग की सूचना दे दी जाएगी, चाहे वो विभिन्न प्रकार के संचार माध्यम हो या आरपीएससी स्वयं अपनी वेबसाइट पर भी इस प्रकार से यह डेट ये जारी कर देगी कि भाई हाँ ये काउंसलिंग की तिथि है। इस काउंसलिंग के साथ ही काउंसलिंग के साथ ही अंतिम रूप से ये पता लग जाएगा कि इन विद्यार्थियों का सिलेक्शन हो गया है और उसी में ये निर्णय हो जाएगा कि फिर जो विद्यार्थी जितना पद हैं उन विद्यार्थियों के अतिरिक्त उन पदों में जो विद्यार्थी आने वाले हैं तो वो विद्यार्थी कौन से हैं। हो सकता है किसी उच्चतर परीक्षाओं को पास करके वो I S R S और किसी और परीक्षाओं में वो निकल गए हों, तो वो इस या ऐसे विद्यार्थी जो पहले से किसी और ऐसे पद पर सेलेक्ट हो चुके हैं जो इससे उच्च पद है या हायर पोस्ट है, या ऐसे विद्यार्थी जो किन्हीं परिस्थितियों की वजह से ये ज्वाइन नहीं कर पा रहे हैं, तो इन सारे विद्यार्थियों को यह हटाने के पश्चात जो बच गए हैं तो फिर इस प्रकार से जो विद्यार्थी हैं वो इसी सूची में से सेलेक्ट कर लिए जाएंगे या उनको ले लिया जाएगा। तो इस सूची का यहाँ पर उसके बाद जो होना है वो इस तरीके से निश्चित हो जाएगा कि भाई किन विद्यार्थियों का। तो एक बात तो ये तय है कि अंतिम रूप से अब कोई प्रतीक्षा सूची और निकलनी नहीं है। अब इन्हीं में से अंतिम रूप से जो सेलेक्टेड अभ्यर्थी हैं उन अभ्यर्थियों में से ही व्याख्याता का चयन हो जाएगा या चुन लिए जाएंगे। तीसरी स्थिति जो हमारे सब, हमारे सामने सबसे महत्वपूर्ण है, तीसरी स्थिति है वे विद्यार्थी वे विद्यार्थी जो जो इन परिस्थितियों के इस परिणाम के पश्चात अब को फेस करने जा रहे हैं, जिन जिन तथ्यों के अब उनको उनका सामना होने वाला है, उन तथ्यों को वो किस प्रकार से उनसे अगर वह उनके नकारात्मक रूप में है यानी उनके नेगेटिव रूप में है तो किस तरीके से उसे ओवरकम करते हैं। तो इस प्रकार से जो ऐसे विद्यार्थियों की हम बात करना चाह रहे हैं जिसमें हमने कहा कि वो चार प्रकार के चार प्रकार के विद्यार्थी हैं। इसमें चार प्रकार के विद्यार्थी हैं कि एक तो जो विचारित सूची में आ गए हैं वे विद्यार्थी। अब विचारित सूची में जो विद्यार्थी आ गए हैं, देखिए समझने की बात यह है कि जो प्रोविजनल लिस्ट में जो विद्यार्थी आ गए हैं उसमें दोनों प्रकार के विद्यार्थी हैं। तो एक तो पहली बात जो हमें सबसे महत्वपूर्ण रूप में ध्यान रखनी है, सबसे पहली बात यह सारे प्रकार के विद्यार्थियों को, चारों प्रकार के विद्यार्थियों की, चार ही प्रकार के विद्यार्थियों की श्रेणी बनेगी इस परिणाम के पश्चात। चार ही प्रकार के विद्यार्थियों की श्रेणी आने वाली है जो इस व्याख्याता या स्कूल लेक्चरशिप की तैयारी कर रहे हैं उनकी बात कर रहे हैं हम। तो ऐसी स्थिति में इन चारों प्रकार के विद्यार्थियों के लिए एक बात तो तय है, कि हमें आगे विषय को पढ़ना है। एक बात तो तय है, आगे विषय को तो पढ़ना है। जो विद्यार्थी जिनका चयन फाइनल है, सुनिश्चित है, जो बिल्कुल कॉन्फिडेंट हैं, जिनके इतने अच्छे मार्क्स हैं कि वह अंतिम रूप से चयनित हो ही जाएंगे, इस प्रकार के विद्यार्थी जिनके अच्छे मार्क्स हैं, कट ऑफ से काफ़ी अच्छे मार्क्स हैं, तो ऐसे विद्यार्थियों को भी और उच्चतर परीक्षाओं के लिए, जिसे अब जैसे हमने यहाँ पर कहा या हम कह रहे हैं कि कॉलेज व्याख्याता या यूनिवर्सिटी वगैरह के असिस्टेंट प्रोफेसरशिप के पद के लिए जो विषय को लेकर के यह है और अधिक उच्चतर पद है, तो आखिरकार जब वो व्याख्याता जिस विषय का बन रहा है उस विषय की पढ़ाई तो अब उसे आगे करनी ही है। व्याख्याता का मतलब क्या है? व्याख्या, व्याख्याता का मतलब सीधा सीधा सा यह है कि वह विषय का विद्यार्थी जीवन भर रहना है। जीवन भर का मतलब जब तक वह इसी, इसी पद में यानी अपने लेक्चरशिप वाले पद में है, तो इसका मतलब वो विद्यार्थी तो जीवन भर रहेगा। तो जब वो विद्यार्थी जीवन भर है, जिस विषय का वो विद्यार्थी है, तो उस विषय का विद्यार्थी का मतलब ही यही हो गया कि आखिरकार उसे इस विषय को तो अब हमेशा पढ़ते ही रहना है। ठीक है, हम यहां पर जो बात कर रहे हैं वो ये है कि जो विचारित सूची है, प्रोविजनल लिस्ट है, प्रोविजनल लिस्ट से जो अंतिम लिस्ट तैयार होगी, प्रोविजनल लिस्ट से विचारित सूची से जो अंतिम सूची चयन वाली तैयार होगी, अगर उसके हिसाब से मोटा-मोटा देखें तो एक अनुमान के अनुसार, ये अनुमान भरी ही है, अन्य प्रकार के विषयों, इन सभी प्रकार के विषयों का विश्लेषण करने के पश्चात और सैकड़ों विद्यार्थियों के विचारों को जानने के पश्चात और पूर्व के पर, जो पूर्व की भर्तियां थी उनके अनुसार, जिनमें वेटिंग में जिन विद्यार्थियों को कॉल हो गया था और अंतिम रूप से वो व्याख्याता बन गए हैं, तो ऐसे प्रकार के विद्यार्थियों, इन सभी के अनुभव के आधार पर या इन सभी के विश्लेषण करने के पश्चात एक अनुमान लग रहा है कि लगभग जो प्रोविजनल लिस्ट में जो नंबर हैं उसमें जो कट ऑफ मार्क्स हैं विचारित सूची में, उससे 10 से 15 नंबर का, 10 से 15 नंबर का प्लस होकर के अंतिम चयन होना है, यानी जो कट ऑफ मार्क्स हैं उससे कुछ ज़्यादा मार्क्स ही। क्योंकि देखिए एक बात इसमें ये भी समझने की है कि जब प्रोविजनल लिस्ट में जो कट ऑफ आए हैं तो उसमें ज़्यादा उच्चतर मार्क्स वाले यानी ज़्यादा अच्छे नंबर वाले, जो हायर मार्क्स वाले जो विद्यार्थी हैं वो बहुत कम रहते हैं, बहुत गिने चुने रहते हैं और अपेक्षाकृत जो इस कट ऑफ मार्क्स के आसपास वाले विद्यार्थी ज़्यादा होते हैं। इसलिए कोई बहुत ज़्यादा उसमें ऐसा लगता नहीं है कि बहुत ज़्यादा इसमें एक्स्ट्रा मार्क्स वाले कट ऑफ पर यह उछाल आ जाए। तो कहने का मतलब यह है कि जितना कट ऑफ मार्क्स आया है उस कट ऑफ मार्क्स से 10 से 15 नंबरों का और अंतर आ जाएगा, यानी प्लस मार्क्स और हो जाएंगे। तो फिर उसके पश्चात अंतिम चयन सूची, उसमें अंतिम चयन सूची में वही विद्यार्थी आ पाएंगे। तो लेकिन फिर भी अंतिम समय तक, जब तक अंतिम रूप में चयन हो नहीं जाता है तब तक प्रोविजनल लिस्ट के सभी विद्यार्थी ऊहापोह की स्थिति में रहेंगे, असमंजस की स्थिति में रहेंगे, क्या हमारा आ रहा है या क्या हमारा नहीं आ रहा, क्योंकि उन्होंने अपने आप को इस अंतिम सूची, इस अनंतिम या प्रोविजनल लिस्ट में अपने आप को शामिल किया है, या उन्होंने उसमें यह स्थान ग्रहण किया है, तो निश्चित रूप से वह जो किन्हीं कारणों से नहीं स्थान ग्रहण कर पाए थे उनसे तो आगे हैं, और इसलिए उनकी चयन की निश्चित रूप से उनके चुनाव की या उनके चयन की भी यह अर्हता तो बनती है। खैर, अब जो दोनों प्रकार के विद्यार्थी हैं, तो एक तो जिनका किन्हीं कारणों से ऐसा असमंजस की स्थिति में है, तो जो चयन हो रहा है जब उनको भी पढ़ना है तो पढ़ना तो आपको भी है, पढ़ना तो ऐसे पहले प्रकार के विद्यार्थियों को भी है। उनको क्यों पढ़ना है? उनको इसलिए पढ़ना है कि ये विद्यार्थी या तो इसमें चयन हो ही जाएगा, तो चयन होने के पश्चात जैसे हमने यहां पर बात की, उनको भी आगे की परीक्षाओं के लिए या आगे उच्चतर पद प्राप्त करने के लिए पढ़ते रहना है और अपने आप को विषय के प्रति यह अपडेट रखने के लिए भी पढ़ते रहना है। तो एक तो वो चयन हो जाता है तब भी उनको ये काम करना है, और फिर उसके साथ साथ अगर किन्हीं कारणों से कुछ मार्क्स से अगर रह भी रहे हैं, प्रोविजनल लिस्ट में आने वाले विद्यार्थी अगर किन्हीं कारणों से रह भी रहे हैं, तो हम इस बात का क्यों वेट करें, हम इस बात का क्यों इंतजार करें कि हाँ हम अगर यह लिस्ट में नहीं आएगा उसके बाद ही पढ़ने बैठेंगे। तो एक बात तो यह तय है कि विद्यार्थी चाहे वो इस श्रेणी में हो जिसका चयन अंतिम रूप से होने जा रहा है या किन्हीं कारणों से वह अभी असमंजस की स्थिति में है, दोनों प्रकार के विद्यार्थियों को तो अपनी स्टडी को कंटिन्यूअस रखना ही रखना है, हर हाल में रखना है। क्योंकि ये जो समय होता है इस समय, क्योंकि आप अच्छे से जानते हैं कि किसी भी विषय को या किसी भी टॉपिक को पढ़ने में जब जिस भी विषय के आप हैं, अगर थोड़ा भी आपने गैप देना चालू किया तो विषय बहुत जल्दी भुला दिया जाता है या विषय आप बहुत जल्दी भूलते चले जाते हैं। इसलिए आपको पढ़ते तो रहना ही है। तो यहां पर दोनों प्रकार के विद्यार्थियों को यह काम करना है। अब तीसरे प्रकार के विद्यार्थियों के बात करें, असफल प्रकार के विद्यार्थी, ये सर्वाधिक अवसाद में होंगे, निश्चित रूप से होंगे। मैं ये नहीं कह रहा, मानव प्रवृत्ति है, साइकोलॉजी है, मनोवृत्ति है, ये ऐसे विद्यार्थी डिप्रेशन में होंगे। और डिप्रेशन एक, अगर डिप्रेशन सीमित स्तर का है तो फिर ये पॉजिटिव भी होता है, सकारात्मक भी। कैसे विरोधाभासी बात लगेगी, लेकिन फिर भी इसके सकारात्मकता क्या है, क्योंकि जब तक वह अपने आप को इस कमी को महसूस नहीं करेगा, महसूस करने वाली बात है, उसे निश्चित रूप से अपने पहले की उन बातों को ध्यान रखना पड़ेगा कि आज परिणाम में, परिणाम जारी होने के पश्चात मैं जितना दुखी हूं, क्या मैं तैयारी के समय मैंने अपना पूरा एफर्ट दिया, या जिन परिस्थितियों, जिन प्रतिकूल परिस्थितियों में मैं था, क्या उन प्रतिकूल परिस्थितियों के साथ मैं सामंजस्य स्थापित कर पाया, क्या प्रतिकूल परिस्थितियां मेरे ऊपर हावी थी या मैं प्रतिकूल परिस्थितियों पर जो मुझे हावी होना चाहिए था मैं उन पर हावी नहीं हो पाया, तो क्या ऐसी स्थितियां थी। क्योंकि एक बात तो तय है, एक बात तो तय है कि आखिरकार आज हम अवसाद में भी हैं, डिप्रेशन में भी हैं, तब भी आखिरकार पांच महीने बाद, छह महीने बाद, साल भर बाद, दो साल बाद वापस से आपको तैयारी तो करने के लिए जुटना ही पड़ेगा, करना ही पड़ेगा। क्योंकि जब हम फील्ड में उतर रहे हैं, जब हम जीवन के उस समर में उतर रहे हैं, कूद रहे हैं, तो आखिरकार लेट ही सही कभी भी जाकर के वह इन सब परिस्थितियों से वापस से आपको सामना करना ही पड़ेगा। तो फिर हम ये समय भी अवसाद में क्यों खराब करें? क्योंकि ये जो इस प्रकार की स्थिति है, असफल विद्यार्थियों को विशेषकर समझना है इस बात को, असफल विद्यार्थियों को ये विशेषकर समझना है कि अगर आज जो लोग हमें जिस तरीके से आसपास, हमारे आसपास वाले लोग जिस प्रकार से हम हमारे साथ अपेक्षा कर रहे थे, अगर मैं उन अपेक्षाओं पर आज खरा नहीं उतरा हूं तो साल छह महीने बाद ही सही, स्थायी रूप से असफल होने के पश्चात बजाय, स्थायी रूप से असफल होने के बजाय अगर मैं साल छह महीने के बाद ही सफल हो जाता हूं तो मेरी पूर्व की जितने भी समय था, जितना भी टाइम था, वो सारा समय अंतिम रूप से या इस सारा असफलता वाला जो यह है जिस प्रकार का पक्ष है वो सब कुछ भुला दिया जाएगा। लेकिन अगर मैं आज डिप्रेशन में आकर के, अगर मैं आज अवसाद में आकर के अगर मैं पढ़ नहीं पा रहा हूं और मान लीजिए ये अवसाद मुझ पर इतना हावी हो गया और ऐसी स्थिति में मैं कुछ कर नहीं पाया, तो फिर यह जीवन भर के लिए मेरा और मेरे से संबंधित जो सभी लोग हैं, जो मुझ पर निर्भर लोग हैं या मुझ पर ये जो संबंधित लोग हैं, वो आखिरकार, वो सभी आखिरकार इससे प्रभावित होने जा रहे हैं। तो अभिप्राय ये है कि स्थायी रूप से असफल व्यक्ति की श्रेणी में आने के बजाय देर से ही सही, ऐसे विद्यार्थियों की बात कर रहे हैं, देर से ही सही सफल तो होना ही है, सफल तो आपको होना ही है, हर हाल में होना है सफल। और आप निश्चित रूप से, क्योंकि अगर आप इसमें अपने समय को गंवाए बिना, समय को व्यर्थ किए बिना तुरंत आप यह इस पर आ जाइए कि कौन-कौन से ऐसे पॉइंट थे, कौन-कौन से ऐसे बिंदु थे, क्या मैंने यह जो एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं अर्थात जो मल्टी चॉइस क्वेश्चंस हैं, वैकल्पिक जो प्रश्नों वाले हैं, उनका क्या मैंने, यानी जो भी आप टॉपिक पढ़ रहे हैं उनके क्वेश्चन पेपर की प्रैक्टिस की क्या, उन टॉपिक्स का मैंने रिवीजन किया क्या, क्या मेरी इस प्रकार की जो प्रतिकूल परिस्थितियां थी उन प्रतिकूल परिस्थितियों, चाहे पारिवारिक हो, चाहे आर्थिक हो, चाहे शारीरिक प्रकार की हो, यानी स्वास्थ्य संबंधी प्रॉब्लम हो, क्या उन, उन परिस्थितियों पर मैं हावी हुआ क्या, या वो परिस्थितियां मेरे ऊपर हावी हो गई हैं। तो अगर नहीं ऐसा कर पाए तो फिर आप हावी होने की स्थिति में रहिए, सामंजस्य करके चलिए, एडजस्टमेंट करके चलिए। ये अपना एक अपना अलग संघर्ष होता है, इसको करके रखना ही पड़ेगा। तो बात यह है कि इन सारी स्थितियों में जैसे जैसे जो जो भी आपके पास यह पिछला अनुभव, आपका पिछली परीक्षा का अनुभव है, उन अनुभवों को आप पॉइंट आउट करिए कि आपके सामने किस प्रकार की समस्या आ रही थी, उनसे प्रभावित हो गए और उनसे प्रभावित होने के कारण से उतना समय दे नहीं पाए, उनको आप लिखते चलिए। एक बार आप इस तरीके से इन समस्याओं को लिखते चलेंगे तो फिर जब आप तैयारी करने बैठ रहे हैं, और निश्चित रूप से बैठना ही है, समय व्यर्थ गंवाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इन विद्यार्थियों के साथ एक बहुत जबरदस्त पॉजिटिविटी है, इन विद्यार्थियों के साथ एक बहुत ही पॉजिटिव पॉइंट है। पॉजिटिव पॉइंट ये है कि जिस स्थान पर एक तो उन्होंने अनुभव प्राप्त किया, नंबर एक बात एक्सपीरियंस लिया कि हाँ मुझे यहां यहां पर प्रॉब्लम आ रही थी, इन इन जगहों पर इन इन सम, इन इन बातों से मैं समस्याग्रस्त हो रहा था, इन समस्याओं से मैं समस्याग्रस्त हो रहा था, तो एक तो वो उनके सॉल्यूशन पहले सोच करके चलेगा, नंबर एक बात। नंबर दो बात, विषय में को, कोई पर्टिकुलर यूनिट, विषय में कोई पर्टिकुलर टॉपिक या यूनिट हो सकते हैं जो मुझे बार बार परेशान कर रहे थे, तो मैं क्यों ना उनको पहले से अच्छे से करके रखूं, उनको तैयार करके रख लूं, जिससे परीक्षा के समय मैं उन पे अवसाद में ना आऊं, परीक्षा में टेंशन में ना आऊं, तनाव में ना आऊं कि अरे ये पॉइंट तो मेरे हुए ही नहीं है। विषय को लेकर के समस्याएं, मेरी परिस्थिति को लेकर के समस्याएं कि किस तरीके से मैं उन परिस्थितियों में पढ़ नहीं पाया, तो मुझे किस तरीके से उसका इलाज ढूंढना है, तो ये उसके सामने पॉजिटिविटी है। नए प्रकार के विद्यार्थियों नए प्रकार के विद्यार्थियों को तो अभी ये पता ही नहीं है कि कैसे कैसी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, ठीक है ना। तो इन, कम से कम इन विद्यार्थियों को ये सारी चीजें पता तो हैं कि भाई क्या क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो ऐसे विद्यार्थियों को ऐसे विद्यार्थियों को अपने आप को अच्छे से तैयार करके रखना है। विषय को उन्होंने लगभग समझ लिया है, तो उस विषय को, उनके टॉपिक्स को अच्छे से समझ लिया है, सिलेबस उनके माइंड में है, तो विषय को समझने के लिए उनको एफर्ट करना नहीं है। कुछ बिंदुओं पर उनकी समझ उतनी नहीं विकसित हो पाई थी या पर्याप्त समय दे नहीं पाए थे, तो फिर अब उन्हें विषय को पूरी तरीके से समझने की बजाय केवल कुछ बिंदुओं पर, कुछ टॉपिक्स पर, कुछ यूनिट्स पर ही ज्यादा जोर देकर के रखना है। और न केवल उन बिंदुओं पर जोर देकर के रखना है, बल्कि उसके साथ साथ जो पूर्व के बिंदु हैं, यानी और भी सॉरी अन्य जो बिंदु हैं, उन अन्य बिंदुओं पर, अन्य टॉपिक्स पर भी आपको अच्छे से वापस से उसी तरीके से तैयार होकर के चलना है। तो पॉजिटिविटी क्या है? पॉजिटिविटी ये है कि ऐसे विद्यार्थियों के पास अनुभव आ गया है, उस सिलेबस का, उस पाठ्यक्रम का अनुभव आ गया है, अपनी परिस्थितियों को उनको पता है कि ऐसी परिस्थितियां मेरे सामने आने वाली हैं या आ सकती हैं, क्योंकि मैंने ऐसी परिस्थितियों का सामना किया है, तो इन परिस्थितियों से मैं किस प्रकार से बाहर आ सकता हूं और किस तरीके से मैं उनसे चुनौतीपूर्ण तरीके से, चुनौती रूप में लेते हुए वह आखिरकार उस पर विजय प्राप्त कर लूं। तो ऐसे विद्यार्थियों के साथ बड़ी पॉजिटिविटी है, क्योंकि बात तो यहां पर आखिरकार यही आ रही है कि आज नहीं तो कल आपको पढ़ने बैठना ही है। असफल विद्यार्थियों के साथ या किन्हीं कारणों से प्रतिकूल परिस्थितियों के परिणामतः अगर वह परिणाम उनका, ये जो परीक्षा का परिणाम जारी हुआ है, इस परीक्षा के परिणाम में अगर उनके लिए पॉजिटिविटी नहीं आई है, सकारात्मकता नहीं आई है, तो उससे भी एक और आपको बात समझ लेने की है कि उसके साथ साथ यहाँ पर ऐसे विद्यार्थियों के लिए एक ऑप्शन और है, और बहुत ही अच्छा ऑप्शन है कि कुछ ऐसी परीक्षाएं जो उसी सिलेबस को लेकर के बहुत सारे ऐसे विद्यार्थियों का पिछली परीक्षा में अनुभव रहा है, बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं मेरे संपर्क में भी हैं, आपके संपर्क में भी आपके साथी ऐसे होंगे, तो ऐसे बहुत सारे विद्यार्थी हैं जो जिस किसी एक परीक्षा की वो तैयारी कर रहे थे, उस परीक्षा में किन्हीं कारणों से वह पास हो नहीं पाए, परंतु उसी के समकक्ष, उसी स्तर की, उसी ग्रेड की परीक्षा अर्थात फर्स्ट ग्रेड की परीक्षा और उसी सिलेबस के साथ होने वाली परीक्षा जिसमें कई ऑप्शन होते हैं, चाहे वह दिल्ली की यानी डीएसएसबी की परीक्षा हो या चाहे वह अन्य प्रकार के राज्यों में होने वाली इस प्रकार की व्याख्याता की परीक्षा हो, या सेंट्रल स्कूल पर चाहे केंद्रीय विद्यालय की परीक्षा हो, या चाहे नवोदय विद्यालय से संबंधित परीक्षा हो फर्स्ट ग्रेड की, तो इस प्रकार की जो परीक्षाएं हैं, इन परीक्षाओं का सिलेबस ऑलमोस्ट विषय से संबंधित ही है। तो जब उन विषयों से संबंधित सिलेबस है तो उस सिलेबस के तहत चूंकि आपने पढ़ाई की है तो कृपया करके प्लीज आप उस सिलेबस को वापस से अच्छे से यह तैयार करिए, जहां कमियां रह गई उनको तैयार करिए, क्योंकि उसी तैयारी के साथ जैसे मैंने आपसे भी कहा कि बहुत सारे ऐसे भी उदाहरण हैं कि आखिरकार जिसकी वो तैयारी कर रहे थे, राजस्थान से संबंधित वह इस फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे थे, तो वहां पर अगर किन्हीं कारणों से नहीं हो पाया तो उसी तैयारी को लगातार रखने के बाद बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी थे जिनका दिल्ली स्कूल लेक्चरशिप में सिलेक्शन हो गया। तो आप देखिए, तो इस प्रकार के विद्यार्थी, और वहां पर अगर उन्होंने उनके संयम, देखिए उस, उस संयम का उनको फल कितना मीठा मिला। मीठा इस, इसलिए कह रहा हूं कि देखिए जिन जो सफल हुए हैं उनको लेकर के मैं कोई नेगेटिविटी वाली बात नहीं कह रहा, लेकिन इस यहाँ पर आप देखिए उनके वहाँ अगर दिल्ली में अगर फर्स्ट ग्रेड वह पास कर पा रहे हैं तो ऐसी स्थिति में उनके ट्रांसफ़र की समस्या, स्थानांतरण की समस्या उतनी ज़्यादा भयावह नहीं होती है जो एक राज्य में एक कोने से लेकर के दूसरे कोने तक में कभी-कभी इस प्रकार से पारिवारिक स्थितियों में कभी यह विकट स्थिति उत्पन्न हो जाती है। खैर, पॉइंट इतना सा है कि ऐसी पॉजिटिविटी बहुत बार, ऐसी पॉजिटिविटी बहुत से विद्यार्थियों के सामने दिखाई दी है कि अगर उसने अपना संयम बनाए रखा है तो आगे में आने वाली परीक्षाओं में, क्योंकि ये नियमित रूप से निकलने वाली परीक्षाएं होती हैं, जैसे मैंने कहा केंद्रीय विद्यालय और सेंट्रल स्कूल से संबंधित या नवोदय विद्यालय की जो परीक्षाएं होती हैं, ये नियमित रूप से निकलने वाली परीक्षाएं होती हैं, तो उनकी भर्तियां नियमित रूप से निकल रही होती हैं, तो बहुत सारे विद्यार्थी वहां भी सेलेक्ट होकर के इस तरीके से यह अपने, लेकिन उसमें संयम बहुत आवश्यक है और अवसाद से बहुत जल्दी ओवरकम करना होगा, उससे बहुत जल्दी बाहर आना होगा, और बाहर आने के पश्चात ही वह निश्चित रूप से, चूंकि उसकी तैयारी तो करनी ही है, तो फिर तैयारी जिस सिलेबस की कर रहा है तो उस सिलेबस के साथ साथ उसे इन परीक्षाओं को भी पास कर लेना है। खैर जो भी है, अब यहां पर हम कह रहे हैं कि जो चौथा प्रकार के विद्यार्थियों की श्रेणी, चौथे प्रकार के विद्यार्थियों की जो श्रेणी है उसे हम नए विद्यार्थियों की श्रेणी के रूप में ले रहे हैं। इस प्रकार के जो नए विद्यार्थी हैं, जो न्यू स्टूडेंट्स हैं या अभ्यर्थी बनने जा रहे हैं, इन विद्यार्थियों के सामने देखिए अब एक चुनौती तो यह है कि उनको अपना कैरियर बनाना है। अब उनको अपना कैरियर बनाना है। इन विद्यार्थियों की तो बात हमने करी ली, और इन विद्यार्थियों को अब अपना, केवल पर्टिकुलर इस विद्यार्थी की अगर बात करें तो इस विद्यार्थी को अब अपने जीवन के उस कैरियर भरे भविष्य बनाने वाले उस समर में कूदना है। तो उस कूदने वाले समर में एक बात ध्यान रखने की, इन पूर्व वाले विद्यार्थियों के आधार पर वो समझ सकते हैं कि कंपटीशन टफ है, कंपटीशन अनुभवी लोगों के साथ है, कंपटीशन ऐसे लोगों के साथ है जिन्हें पता, पता है कि तैयारी कैसे करनी है। तो एक तो चुनौती यहां पर नए विद्यार्थियों के सामने यह है कि पूर्व वाले विद्यार्थी जो पहले से ही बहुत आगे हैं, एक तो दौड़ करके उनको पकड़ना और पकड़ने के साथ साथ उनसे आगे निकल जाना, एक तो उनके सामने ये चुनौती आने वाली है। तो उन पूर्व के विद्यार्थियों के अनुभवों को इधर उधर से प्राप्त करते हुए और फिर उसके पश्चात उत्साह के साथ नए सिरे से कि हम पूर्व वाले विद्यार्थियों की भांति, मैं इनकी कोई नेगेटिविटी की बात नहीं कर रहा, लेकिन फिर भी यहाँ पर समझने की है कि नए विद्यार्थी इस बात को समझ सकते हैं कि ये विद्यार्थी कुछ समय के लिए ही सही अगर अवसाद में आए हैं, अगर टेंशन में आए हैं, तो फिर ऐसे विद्यार्थी, नए विद्यार्थी ये सोच सकते हैं अपने आसपास वाले ऐसे विद्यार्थियों को जो अवसाद में हैं, उन विद्यार्थियों को देख करके कि भाई मुझे इस प्रकार से अवसाद में आए बिना कैसे मैं इस पहली ही बार में इस परीक्षा को पास कर जाऊं, जिससे मैं और आगे जीवन में इस उचित प्लेटफॉर्म और एक बहुत ही शानदार प्लेटफॉर्म प्राप्त करके और फिर मैं अपने कैरियर में और ऊंची छलांग लगा जाऊं। तो कहने का मतलब ये हो गया कि किसी भी प्रकार के विद्यार्थी हों, चारों प्रकार के विद्यार्थियों को ये बात समझ करके रखनी है कि आखिरकार पढ़ना तो पड़ेगा, क्योंकि बनने के बाद, व्याख्याता बनने के बाद भी एक अलग चुनौती है कि अपने व्याख्याता, अपने ज्ञान के और अपने जानकारी के उस स्तर को बनाए रखने के लिए पढ़ना है और नए नए प्रकार के जो और जानकारियां आ रही है उनको भी समेट करके चलना है। तो सिलेक्शन होने के बाद भी चुनौती है पढ़ने की, और फिर किन्हीं कारणों से जो विद्यार्थी रह गए हैं उन विद्यार्थियों को आखिरकार देर सबेर आज अगर वह जुट रहा है तो बहुत बहुत ही शानदार बात है, अन्यथा कुछ माह के पश्चात, कुछ माह खराब करने के पश्चात इन अनावश्यक बातों पर प्लीज आप सभी से मेरा आग्रह है, इस बात को आप समझ लीजिए। आप सभी निश्चित रूप से बहुत अच्छे अपने आपके अंदर इस प्रकार का ज्ञान भरा हुआ है। आपको बार-बार ये बात बताने की ज़रूरत इसलिए पड़ जाती है कि उसको हम बहुत भीतर जा करके उसको दबा देते हैं, उसको बाहर निकालिए प्लीज़, आप उसको बाहर निकालिए और उसके आधार पर देखिए कि आप, आप ये अपने आप में महसूस करेंगे कि भाई ये सारी जो चीज़ें हैं, इन सारी चीज़ों में आखिरकार जो जो भी जिस भी, भी तरीके से कमियां रही हैं उनको दुरुस्त करके और अच्छे से अब आप तैयारी में जुट जाइए, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन और कोई दूसरा है नहीं, कोई विकल्प है नहीं। विकल्प से मतलब कि जब तक हमारा कैरियर नहीं बनेगा तब तक आखिरकार हमको जुटे रहना है। तो मैं आप सभी विद्यार्थियों से आग्रह कर रहा हूं, जो चारों प्रकार के विद्यार्थी हैं उन चारों प्रकार के विद्यार्थियों से मैं आग्रह कर रहा हूं कि आपको हर हाल में अपना विषय तो पढ़ना ही है, और अगर विषय पढ़ना है तो उसको आप अभी से पढ़ना जारी रखिए, हर हाल में पढ़ना जारी रखिए, क्योंकि जो विद्यार्थी असफल नहीं हुए हैं उन विद्यार्थियों को बहुत जल्दी अपने आप को उस डिप्रेशन से बाहर निकाल करके, क्योंकि डिप्रेशन से आप खुद ही, अवसाद से खुद ही बाहर निकलेंगे, कोई दूसरा आपको ये जो बातें बोलेगा उससे आप हो सकता है और अधिक पीड़ित हो जाएं। तो मेरा आपसे इसमें ये भी निवेदन है कि पहले वाली जो बातें घटित हो चुकी हैं उन घटित होने वाली बातों के प्रति या उनके प्रति आप अनावश्यक उनको याद करके या उनके, उनके ऊपर दिमाग खराब करके या उनके बारे में सोच सोच करके अपना दिमाग न खराब करें। आप तो प्लीज़ आगे क्या करना है उस पर विचार करिए और उससे बहुत जल्दी वापस से आप अपनी गति को प्राप्त करिए। तो मेरा आपको सभी को इसके लिए बहुत शुभकामनाएं हैं। आप सभी यह अपने जो आपने उचित लक्ष्य और अपना पवित्र लक्ष्य निर्धारित किया हुआ है उस लक्ष्य को आप निश्चित रूप से प्राप्त करें। इसके लिए आपको बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत मंगल कामनाएं हैं। धन्यवाद।